हेलो जी, कैसे हो सारे? This is Love Babbar and welcome to the channel CodeHelp. हम पहुंच चुके हमारे लेक्चर नंबर 114, 114 पर। लास्ट वीडियो जो थी उसमें हमने एक क्वेश्चन पढ़ा था निंजास ट्रिप, ठीक है, मिनिमम कॉस्ट फॉर टिकट्स। उसमें हमने ब्रूट फोर्स से सॉल्व किया, उसके बाद हमने टॉप डाउन से सॉल्व किया, उसके बाद हमने बॉटम अप DP से भी सॉल्व कर लिया। और मैंने कहा कि मैं जा रहा हूं बैंगलोर और इसका और ऑप्टिमाइज सोल्यूशन हम करेंगे अगले पार्ट के अंदर। तो ये आपके लास्ट वाली वीडियो का सेकंड पार्ट है, अगर आपने वाली वीडियो नहीं देखी है तो आपको वीडियो देखनी पड़ेगी, उसके बाद आप यहाँ पर शिफ्ट कर सकते हैं, ठीक है। क्वेश्चन आपके सामने है, निंजास ट्रिप इसका नाम है, ठीक है, लीट कोड पर ये मिनिमम कॉस्ट फॉर टिकट्स के नाम से है। क्वेश्चन कहता है ninja is willing to take some time off. एक बार रिपीट कर रहा हूँ, वैसे लास्ट वीडियो आपको देखनी पड़ेगी। तो हमने बोला कि निंजा जो है उसको कुछ टाइम खाली चाहिए ट्रेनिंग के लिए, ठीक है, एक टूर प्लान कर रहा है वो। तो एक निंजा है, उसको कुछ टाइम खाली चाहिए जिसमें ट्रेनिंग नहीं करना चाहता, वो एक टूर प्लान करना चाहता है। आपको कुछ डेज दिए हुए हैं, जैसे कि यहाँ पर एग्जांपल देखें तो आपको कुछ डेज दिए हुए हैं, ठीक है, ये 2 और 5 जो है ये आपके डेज हैं। और हमने बोला कि इन दिनों पर निंजा ट्रैवल कर रहा होगा। आपके पास 3 ऑप्शन हैं, या तो आप एक सिंगल डे का पास लें, या तो आप 7 दिन का पास लें, या तो आप 30 डे का पास लें। तो आपको एक एरे दिया होगा जिसमें डेज दिए होंगे कि 1 2 5 7 9 21 27 ऐसा करके कि इन इन दिनों पर निंजा ट्रैवल करेगा। आपको मिनिमम अमाउंट बताना है, मिनिमम अमाउंट बताना है किस तरीके से मैं पास लूँ कि, ठीक है, कि पहले दिन मैंने 1 डे का पास ले लिया, फिर मैं 3 दिन रुका, मैंने एक हफ्ते का पास लिया, फिर मैं 3 दिन रुका या 4 दिन रुका, मैंने एक महीने का पास ले लिया। तो इस तरीके से मेरी मिनिमम कॉस्ट लग रही है ट्रैवल करने के अंदर। आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, the task is to help the ninja to find the minimum number of coins required to complete this tour. समझ रहे हो? तो minimum number of coins, minimum cost आपको बतानी है उसके ट्रैवल के लिए। ये बात हमें समझ में आती है। अगर आपको और डिटेल्ड में क्वेश्चन समझना है एग्जांपल के साथ, तो आपको लास्ट वाली वीडियो देखनी पड़ेगी, क्योंकि ये वाला सोल्यूशन अगर आप देख लेंगे ऐसे आपको वैसे ही मजा नहीं आएगा, आपको बिल्कुल स्क्रैच से आना पड़ेगा ना बिल्डअप करते हुए, ठीक है। तो लास्ट जो सोल्यूशन हमने देखा था, लास्ट सोल्यूशन जो हमने देखा था वो इस प्रकार था। आ, हमने बॉटम अप अप्रोच देखी, ठीक है, हमने बॉटम अप अप्रोच देखी और उसमें हमने देखा कि यार हमारी जो टाइम कॉम्प्लेक्सिटी है, हमारी जो टाइम कॉम्प्लेक्सिटी है, दिखाता हूँ एक बार आपको मैं, ठीक है। ये हमने इस प्रकार सॉल्व किया था, सॉल्व यूजिंग Tabulation मेथड। हम देखा यहाँ पर मेरी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी कितनी लग रही है, यहाँ पर मेरी time complexity O of N है, ठीक है, यहाँ मेरी time complexity O of N है, ओके। अगर मैं स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी की बात करूँ तो मुझे साफ साफ दिख रहा है कि मेरी स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी भी इस केस के अंदर ओ ऑफ एन ही है, ठीक है। अगर मैं आपको ये बोलूं कि मैं इस स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी को ओ ऑफ एन की जगह ओ ऑफ 1 में कन्वर्ट कर सकता हूं तो कैसा लगेगा? बहुत ही क्लासी क्वेश्चन है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। और मेरी इंट्यूशन ये कह रही है कि आपको ये किसी अच्छी कंपनी में, जैसे कि गूगल में, आपको ये क्वेश्चन इंटरव्यूज में पूछा जा सकता है। बहुत ही क्लासी क्वेश्चन है, ठीक है, मुझे बहुत अच्छा लगा क्योंकि यहाँ पर स्कोप भी है इंप्रूवमेंट का। आपने ब्रूट फोर्स किया, आपने टॉप डाउन किया, आपने बॉटम अप किया, उसके बाद भी स्पेस ऑप्टिमाइजेशन, स्पेस ऑप्टिमाइजेशन का स्कोप निकल रहा है, और वो भी छोटा मोटा स्पेस ऑप्टिमाइजेशन नहीं है, बड़े क्लासी लेवल का स्पेस ऑप्टिमाइजेशन है, ठीक है। यहाँ पर हम क्यू का प्रयोग करने वाले हैं। अब क्यू क्यों कर रहे हैं अभी समझ लेते हैं। हमने बोला हमने बोला एग्जाम्पल देखते हैं, हमने बोला एग्जाम्पल देखते हैं, ठीक है। हमने बोला कि हमारे पास डेज का एग्जाम्पल इस प्रकार है कि कौन कौन से डेज हैं हमारे पास। मैंने कहा one comma three comma four comma five comma seven comma eight comma ten, ये वो दिन है जिस दिन निंजा ट्रैवल कर रहा होगा। इस दिन हमारे पास पास, टिकट वाला पास होना ही चाहिए। अगर मैं बात करूं आपके कोस्ट की कि कितनी कोस्ट है आपके पास की, तो मैंने बोला सिंगल डे का पास दो रुपये का है और सात दिन का पास सात रुपये का है और तीस दिन का पास बीस रुपये का है। इस प्रकार से तो मैं किस प्रकार से पासेस खरीदूं कि मेरे मिनिमम नंबर ऑफ कॉइन लगे या मिनिमम कॉस्ट लगे, ठीक है। अगर अभी मैं ध्यान से देखूं तो मुझे क्या समझ में आ रहा है कि मान लो पहले दिन आके मैंने अगर चलो लास्ट टाइम जैसे सॉल्व किया तो वैसे करते हैं। हमने बोला हमारे पास एरे क्या है, हमारे पास एरे ये वाला है, ठीक है। इसको अगर मैं यहाँ से हटा दूँ टू सेवन और ट्वेंटी, तो मैंने बोला कि मेरे पास कौन कौन सा है, टू सेवन और ट्वेंटी, ये तीन कोस्ट है, ठीक है। अगर मैं बोलूँ स्टार्टिंग में मेरा जो एक आई है, एक वेरिएबल है जो कि पॉइंट कर रहा होगा एड्रेस के एलिमेंट को, मैंने बोला स्टार्टिंग में अगर वो यहाँ पर है, ठीक है, तो मैंने बोला मेरे पास तीन ऑप्शन है, मेरे पास तीन ऑप्शन है, मेरी तीन रिकर्सिव कॉल जाएगी हमेशा। एक कॉल जाएगी कि मैंने यार सिंगल डे का पास ले लिया, एक कॉल जाएगी मैंने यार सेवन डे का पास ले लिया, एक कॉल जाएगी मेरे पास कि मैंने थर्टी डे का पास ले लिया, यानी मंथ वाला पास ले लिया। ये बात समझ में आती है? ये तीन कॉल आपकी हर केस में जाने वाली है। जैसे इस केस में आपका जो आई है वो थ्री के ऊपर आ जाएगा, ठीक है, और आपका एरे बचेगा। आपके पास तीन चॉइस है, दो सात बीस वाली, तो फिर आपने फिर दोबारा तीन कॉल्स मार दी। ऐसे करते करते हर केस में आपके तीन कॉल बढ़ती जाएगी और इस प्रकार जो मेरा रिकर्सिव सॉल्यूशन निकलेगा ब्रूट फोर्स वाला, वो एक्सपोनेंशियल टाइम कॉम्प्लेक्सिटी का होने वाला है, ठीक है। इसी को हमने ऑप्टिमाइज कर दिया टॉप डाउन के अंदर। टॉप डाउन में रिकर्सिव सॉल्यूशन को आप टॉप डाउन अप्रोच में कैसे कन्वर्ट करते हैं, भैया बहुत सिंपल है। पहले DP का एरे क्रिएट करते हैं, उसको इनिशियलाइज करते हैं, उसके बाद जो हमारा रिकर्सिव सॉल्यूशन है उसके अंदर जाते हैं और जहां पर मेरा रिकर्सिव कॉल से आंसर निकल रहा होता है उसको डीपीआर में स्टोर करते हैं, डीपीआर से रिटर्न करवाते हैं और जहां पर बेस केस होता है उसके जस्ट बाद जाकर लिख देते हैं कि अगर DP के अंदर आंसर पड़ा हुआ तो आगे रिकर्सिव कॉल मत मारो, यहीं से आंसर को रिटर्न करा दो। ये चीज मैं पचासों बार अपनी पुरानी वीडियो में बता चुका हूँ, दैट्स वाई डिटेल में डिस्कस नहीं कर रहा हूँ, आपको पुरानी वीडियोस देखनी पड़ेगी, ठीक है। उसके बाद एक Memoisation, ये जो हमने अभी किया Recursion प्लस Memoisation वाले सोल्यूशन को DP में, और सॉरी बॉटम अप में Tabulation मेथड में किस प्रकार कन्वर्ट किया जाता है, ये भी हमने डिस्कस कर लिया था, ठीक है, कि टॉप डाउन को बॉटम अप में कन्वर्ट किस प्रकार किया जाए। आप बेस केस पकड़ते हैं, बेस केस को एनालाइज करके DP वाले एरे को फिल करते हैं जहां तक भी वो फिल किया जा सकता है। उसके बाद चेक करते हैं कि यार बेस केस को हटा के बाकी किन किस स्पेस के अंदर आपका रिकर्सिव सॉल्यूशन कॉल्स मार रहा है, ठीक है, और उसके आधार पर अपने आप एक लूप लिख के चीज़ों को कन्वर्ट कर रहे होते हैं। आप लास्ट वीडियो को देखेंगे आप समझ जाएंगे उस चीज़ को, ठीक है। तो अगर मैं बात करूं आगे के बारे में, ठीक है, तो यहाँ पे मुझे मोटिवेशन क्या मिलती है, यहाँ मुझे ये मोटिवेशन मिलती है कि मुझे एक आंसर निकाल के लाना है जो कि बेसिकली क्या होगा, मिनिमम नंबर ऑफ कॉइन्स।
Minimum number of coins. तो मैंने एक वेरिएबल बना लिया आंसर टाइप, आंसर नाम का, जिसको मैंने बोला स्टार्टिंग में तुम इंट मैक्स के इक्वल हो क्योंकि मिनिमम निकाल रहा हूँ, ऐसा कुछ बोल दिया मैंने। ये बात समझ में आती है? ये बात समझ में आती है? इसके बाद मैंने बोला क्या मैं दो क्यू क्रिएट कर सकता हूँ, क्या मैं दो क्यू क्रिएट कर सकता हूँ? क्यों, अभी समझते हैं। तुमने वो स्लाइडिंग विंडो वाला क्वेश्चन कर रखा होगा क्यू के अंदर, राइट? याद करो एक बार, याद करो कौन से वाले क्वेश्चन की बात कर रहा हूँ मैं। क्यू के अंदर मैं तुम्हें ऑलरेडी करवा रखा है। तो मैंने बोला कि क्यू का अगर मैं एक यूज कर लूँ कि एक क्यू मैं बना लूँ, एक क्यू मैं बना लूँ, किस टाइप की, मैंने बोला एक पेयर टाइप की, इंट कॉमा इंट। क्या दर्शाता है अभी बताते हैं। एक क्यू मैंने बनाई मंथली पास के लिए और ऐसी सेम एक क्यू बनाई मैंने वीकली पास के लिए। ओके ओके, अब ये जो दो इंटीजर थे ये क्या दर्शाते हैं? मैंने बोला ये जो पहला इंटीजर है ये आपको दर्शाता है डे, कि इस दिन की बात कर रहा हूँ, और दूसरा इंटीजर आपको दर्शाता है cost till till that day, कि उस दिन तक कितनी कॉस्ट है, उस दिन तक कितने पैसे लग चुके हैं। भैया डे का पास क्यों नहीं बना रहे हो? आपने मंथ का बना लिया, वीक का बना लिया, डे का क्यों नहीं बना रहे हो? अरे वो तो मुझे ऑलरेडी पता है ना, जो भी मेरा आंसर चल रहा होगा उसमें प्लस कर दूंगा आपका कॉस्ट ऑफ जीरो। जो मेरा आंसर चल रहा होगा पुराना आंसर उसमें प्लस कर दूंगा cost of zero. Cost of zero क्या है? ये वाली चीज, ये कॉस्ट ऑफ जीरो है, कॉस्ट ऑफ वन है, कॉस्ट ऑफ टू है, सिंपल है। तो तीन चॉइस मेरे पास है, राइट। इस प्रकार ये काम चलने वाला है। अब मैंने बोला, अब मैंने बोला मैंने क्यू ही क्यों ली है, वाई क्यू, और अगर आपने क्यू ले लिया तो आपकी स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी ऑफ एन कैसे हो गई, ये भी सोचने वाली बात है। मैंने बोला जब मैं क्यू लेता हूं, एक चीज ध्यान से सोचते हैं, एक मंथली पास से मैं कितने दिन एट मैक्स कवर कर सकता हूं? भैया तीस दिन, हाँ या ना, एक मंथ के अंदर तीस दिन कवर कर सकता हूं। तो I am sure कि at any instant of time इस वाली क्यू के अंदर थर्टी से ज्यादा एंट्रीज नहीं होंगी। I am sure के वीक के अंदर इस वाली क्यू के अंदर सेवन से ज्यादा एंट्रीज नहीं होंगी। अगर मुझे ऑलरेडी पता है कि तीस एंटर यहाँ पे लगेगी, सात एंटर यहाँ पे लगेगी, तो क्या मैं कह सकता हूँ कि मेरी स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी ऑफ वन हो गई, कांस्टेंट स्पेस, कांस्टेंट स्पेस। आप अगर मैं बोलूँ कि ए आर ऑफ आपने तीन सौ या तीन हज़ार बना दिया है, ये कितनी स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी है? आप बोलोगे भैया वो वन है, मुझे पता है कांस्टेंट स्पेस है, राइट। सेम उसी प्रकार इस केस के अंदर भी आपने स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी ऑफ वन कर ली। पर सवाल है कभी काम कैसे हो रहा है, काम कैसे हो रहा है ये तो बताओ भैया। मैंने बोला ये समझाते हैं आपको अभी, ये भी समझाते हैं, ठीक है। तो मैंने क्या बोला कि हमें पता है कि हमें डे वाले एरे पे ट्रैवर्स करना है, कि हमें गेम तो सारी इस, इस वाले एरे के हिसाब से खेलनी है ना, राइट। तो मैंने सिंपल सी बात बोल दी कि यार ऐसा करता हूँ, ऐसा करता हूँ, मेरा आंसर तो मुझे पता ही है, स्टार्टिंग में मैंने अपना आंसर इनिशियलाइज कर लिया इंट मैक्स के द्वारा, इंट मैक्स के द्वारा, और मुझे जो भी पासेस चाहिए वो डेज के वाले एरे के हिसाब से चाहिए। मैंने बोला ठीक है, तो अगर मैं एक लूप चला दूं, तो अगर मैं एक लूप चला दूं डेज वाले एरे के ऊपर ही, डेज वाले एरे के ऊपर ही, पहला काम क्या होगा मेरा, फर्स्ट स्टेप क्या है, फर्स्ट स्टेप क्या है कि जो भी एक्सपायर्ड डेज हैं, जो भी एक्सपायर्ड डेज हैं उनको रिमूव कर दो, remove expired days from queue, remove expired days from queue.
ये कौन सा दिन है? मैंने बोला जो भी मंथली वाले के अंदर तीस से ज्यादा पुराना दिन आ रहा है, जो भी वीकली के अंदर सात से ज्यादा पुराना दिन आ रहा है, उसको रिमूव कर दो, उसको रिमूव कर दो। तो सिंपल सी गेम है, इनको रिमूव करना है। तो मैंने क्या लिखा यहाँ पर कि जब तक जब तक मेरा मंथली वाले मंथली वाला जो मेरा क्यू है उसके फ्रंट में जो एलिमेंट पड़ा हुआ है, फ्रंट में भी कौन सा एलिमेंट, फर्स्ट वाला पार्ट, क्योंकि फर्स्ट वाला पार्ट जो है वो क्या है, वही तो डे है। उसमें अगर मैं प्लस थर्टी कर दूं और तब भी मैं less than equal to current day तक पहुंच गया, तो इसका मतलब है कि मुझे मंथली में से उसको हटाना पड़ेगा, मंथली डॉट पॉप करना पड़ेगा, राइट, मंथली डॉट पॉप करना पड़ेगा, राइट। उसी सेम प्रकार मैंने बोला कि जब मेरा वीकली वाला जो क्यू है उसके जो फ्रंट पे एलिमेंट पड़ा है उसका जो फर्स्ट वाला पार्ट है, यानी फर्स्ट वाला पार्ट कौन सा है, फर्स्ट वाला पार्ट तो डे वाला पार्ट है, अगर उसमें प्लस सेवन करके less than equal to day यानी करंट डे के इक्वल आ रहा है तो उसको मुझे पॉप करना पड़ेगा। तो यहां से मैंने एक्सपायर डेज हटा दिए मेरी क्यू के अंदर से। स्टार्टिंग में तो कुछ होगा ही नहीं भैया, स्टार्टिंग में तो कुछ होगा ही नहीं, तो आपको एक और कंडीशन यहाँ पर ऐड करनी पड़ेगी दोनों के अंदर, साइज वाली, साइज वाली कंडीशन ऐड करनी पड़ेगी, size at least greater than zero होना चाहिए, ठीक है। ये बात समझ में आती है। उसके बाद अभी जिस डे पे खड़े हो उस डे की कॉस्ट तो ऐड करो। तो तुम अभी मंथली वाले के अंदर, मान लो वीकली के अंदर खड़े हो, अभी वीकली में आपने पुश कर दिया, मैंने बोला स्टेप टू क्या है, स्टेप टू क्या है, स्टेप टू है push current days cost, okay. तो आपने बोला वीकली वाले में पुश करो, क्या पुश करना है, इसके अंदर पुश करो एक पेयर बना के, क्या पेयर बनाना है, कौन सा दिन, अभी वाला दिन, और कॉस्ट क्या होगी, कॉस्ट बड़ी सिंपल है, जो पुराना तुम्हारा आंसर था प्लस वीकली है, वीकली का कौन सा कॉस्ट होती है, वीकली के बीच वाली कॉस्ट होती है, इसको मैं क्या बोलता हूँ, कॉस्ट ऑफ वन बोलता हूँ। फर्स्ट इंडेक्स से पढ़िए ना ये, तो मैंने क्या बोल दिया, कॉस्ट ऑफ वन बोल दिया। सेम इसी प्रकार मैंने क्या बोला, मंथली वाले एरे में भी पुश कर दो भाई करंट डे की कॉस्ट। तो मैंने क्या बोला कि मेक पेयर डे कॉमा पुराना आंसर जो है प्लस कॉस्ट ऑफ टू। तो ये दो चीजें हो गई, ये दो चीजें हो गई। अब मैंने क्या बोला, मेरे आंसर को अपडेट कर दो, आंसर को अपडेट कर दो भाई। फिर तुम्हारा डे से आंसर आ रहा है या फिर तुम्हारा वीक से आ रहा है या मंथली से आ रहा है, मुझे नहीं पता, अपडेट कर दो। तुमने बोला answer is equals to minimum of what, पहले तो आपका डे वाले पास, डे वाला पास की कॉस्ट क्या आएगी, ये आएगी जी, ये कॉमा मिनिमम ऑफ व्हाट, जो भी आपकी मंथली क्यू में फ्रंट में डॉट सेकंड में पड़ा है, कॉमा जो भी आपकी वीकली क्यू में फ्रंट में और सेकंड में पड़ा हुआ है, इस प्रकार, इस प्रकार। तो आपने इतना पार्ट कर लिया, ठीक है। अब आपने आंसर टर्न कर दिया।
अगर आप ध्यान से देखें इस पूरे कोड को तो आपको क्या दिख रहा है, आप बस पूरे डे वाले एरे के ऊपर ट्रैवर्स करो। लेट्स से कि इस पूरे डे वाले एरे की लेंथ जो है वो एन थी, लेट्स से कि इस पूरे डे वाले एरे की लेंथ जो थी वो एन थी, तो आपकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी इस केस के अंदर ओ ऑफ एन आ जाती है। और स्पेस आपको पता है कि तीस एंटर यहाँ पे, सात एंटर यहाँ पे, तो स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी इस केस के अंदर कांस्टेंट हो जाती है। और क्यू यहाँ पर क्यों लगाई गई है, तो क्यू के अंदर मैंने आपको कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस करवाए थे, राइट। अगर मैं आपको यहाँ पर ले जाऊँ लिख दूँ CodeHelp क्यू, तो आपको भी समझ में आ जाएगा। CodeHelp क्यू के अंदर हमने कौन सा क्वेश्चन किया था, find negative integer in K size window, ठीक है। तो इस इसमें स्लाइडिंग विंडो वाला कॉन्सेप्ट हमने पढ़ा था क्यू के अंदर, राइट। तो वही सेम कॉन्सेप्ट मुझे यहाँ पे दिखता है। कैसे देखा भैया आपको, कैसे पता लगा? मैंने बोला कि मंथ के लिए आपके पास सिर्फ पुराने तीस दिन ही वैलिड हैं। अगर कोई ऐसा डे आता है जो तीस दिन से और पुराना है तो मुझे उसको हटाना पड़ेगा। समझ रहे हो मेरी बात? इस प्रकार समझो इस चीज को, इस प्रकार समझो। इंट्यूशन कहाँ से आई, रट्टा नहीं मारना। इंट्यूशन कहाँ से है कि मेरा मान लो ये देना है एक दो तीन चार ऐसे करके, ये इकतीस, ये बत्तीस, ये चौंतीस। तो अगर मान लो आप चौंतीसवें डे पे खड़े हो, क्या मैं कह सकता हूँ कि ये चार दिन जो है मेरे लिए पुराने हैं, बासी हैं, मुझे इनकी नीड ही नहीं है, मुझे इनकी नीड ही नहीं है। हाँ या ना? हाँ या ना? राइट। तो मुझे इसकी नीड नहीं है, बात समझ में आती है? तो मैंने इनको रिमूव कर दिया, तो मैं अगली तीस दिन की विंडो में हूँ। लेट्स यहाँ पर अगला दिन आता है तो फिर इसको हटा के इसको इंक्लूड कर लिया, मैं अगली तीस दिन की विंडो में हूँ। यही सेम कॉन्सेप्ट तो हमने यहाँ पे पढ़ा था क्यू के अंदर। तो वही कॉन्सेप्ट को देख के मुझे याद है कि हाँ क्यू तो ले सकते हैं, क्यू ही तो ले सकते हैं। तो वहां से हमें हमारे पास क्यू की मोटिवेशन आती है। एक बार फटाफट इसको कोड करके देखते हैं, एक बार फटाफट इसको कोड करके देखते हैं। इसको मैं एक बार रीसेट कर देता हूँ, ठीक है। मैंने क्या बोला कि मेरे को एक आंसर चाहिए, मैंने बोला int answer is equals to int max, और मैंने बोला एक लूप चलाओ ऐसा, इसके अंदर क्या करो, जो भी तुम्हारी दो क्यूज तुमने बनाई है ना, कौन सी क्यूज बनाई है भैया? मैंने बोला ये वाली queues pair of int comma int month queue pair of int comma int week. इसके अंदर मैंने क्या बोला, इसके अंदर मैंने क्या बोला कि बहुत सिंपल है। स्टेप वन क्या कहता है, स्टेप वन क्या कहता है, रिमूव एक्सपायर्ड डेज। मोटिवेशन का ध्यान रखना यार कि इसमें इंट्यूशन कहाँ से आ रही है, कि मुझे पता कैसे लगा क्यू कैसे लगानी है, वो इंपॉर्टेंट था यहाँ पे, ठीक है। मैंने बोला यहाँ पे पहले क्या लगाना है, तुम चेक कर लो मंथ का साइज एटलीस्ट ग्रेटर देन जीरो, ठीक है, या फिर तुम इसको ऐसे बोल लो while not month dot empty and and तुमने क्या बोला कि month dot front dot first अगर प्लस कर दूं इसके अंदर थर्टी तो less than equal to day होना चाहिए। अगर इस केस में क्या करूंगा मैं, इस केस में मंथ को पॉप कर दूंगा। सेम इसी तरह मैंने अगली वाली क्यू जो कि वीक वाली क्यू थी वो बना ली, मैंने बोला वीक, मैंने बोला वीक, मैंने बोला सेवन और मैंने बोला वीक, ठीक है, ये दोनों काम हो गए। फिर मैंने स्टेप टू कर दिया, step two add cost for current day, इसके लिए मैंने क्या किया कि week dot push make pair of what, current day का और cost A N S plus cost of one. इसी प्रकार मैंने मंथली वाले का भी सेटअप कर दिया कि भाई month dot push current day और कॉस्ट ऑफ टू। फिर मैंने आंसर अपडेट कर दिया। स्टेप थ्री क्या कहता है, आंसर अपडेट कर दो, जिसके अंदर बोला answer is equals to minimum of A N S plus cost of zero. ये कौन सी कॉस्ट है, ये आपके डे पास की कॉस्ट है। साथ ही साथ मैंने क्या बोला, और कौन सा मिनिमम लेना है, और तुम्हें मिनिमम लेना है किसका, तुम्हें मिनिमम लेना है week dot front dot second comma month dot front dot second, इस प्रकार। तो अब मुझे आंसर यहाँ पर टर्न करना पड़ेगा। इतना हो गया। यहाँ पर फ्रंट में गलती है, फ्रंट करना पड़ेगा इस प्रकार, और यहाँ पर भी फ्रंट में गलती है, सेम फ्रंट करना पड़ेगा इस प्रकार, और मैंने इसको रन कर दिया, ठीक है। तो रॉन्ग आंसर आ गया। क्या बात है, क्या बात है। एक बार मैं इसको जीरो सेटअप कर देता हूँ, एक बार इसको जीरो सेटअप कर देता हूँ और चला के देखते हैं। करेक्ट आंसर आ गया। ओके, करेक्ट आंसर क्यों आया भैया, क्यों करेक्ट आंसर आया? मैंने बोला चेक करते हैं, मैंने बोला ninja is going to take some time off, check करते हैं। अगर मैं इसको इंटरमैक्स कर रहा तो आंसर क्यों आया, तो रॉन्ग आंसर आया। रॉन्ग आंसर क्यों आ रहा है, क्योंकि आपने यहाँ पे इंट मैक्स आंसर के अंदर स्टार्टिंग में इंट मैक्स पड़ा हुआ है और आपने इंट मैक्स में कुछ प्लस कर दिया तो वो आपको नेगेटिव रेंज पे ले गया, तो आपको वो नेगेटिव रेंज में ले गया, राइट। तो दैट्स वाई मुझे यहाँ पे, दैट्स वाई मुझे यहाँ पर जीरो लेना पड़ गया, दैट्स वाई मुझे यहाँ पर जीरो लेना पड़ गया, ठीक है। इसको मैंने सबमिट किया और यहाँ पे देखते हैं क्या आंसर आता है, क्या आंसर आता है, और ये चल गया। इस प्रकार हमने इस क्वेश्चन को सॉल्व कर लिया। पिछले पार्ट में हमने ब्रूट फोर्स देखा, उसके बाद हमने Recursion प्लस Memoisation देखा, उसके बाद हमने Tabulation देखा, तीन, तीनों चीजें लास्ट पार्ट के अंदर। और इस पार्ट में हमने देखा कैसे इसको और ऑप्टिमाइज करके हम O of one space complexity में कंप्लीट कर सकते हैं, ठीक है। अ, मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।